आज मैं बना रही हूँ पास्ता अराबियाता और यह मैं बहुत आसान तरीके से बनाने वाली हूँ और बहुत ही कम इंग्रीटियन के साथ बनाने वाली हूँ लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगे कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिये वीडियो को लाइक करिये शेयर करिये और हमें कॉमेंट क ग्राइब कर लिया है इसके अलावा मैं थोड़ा हल्दी बना रही हूँ तो इसके लिए मैं वेज़ेटिबल्स के यूज कर रही हूँ जैसे ये ब्रोकॉली है ये कैपसी कम है तो ये आप अपनी हिसाब से डालिए जो आपको पसंद है कुमेने कट कर लिये हैं इसके अला इसके अलावा मैं यूज़ कर रही हूँ ये फ्रेश बेसिल लीव्स और अगर आपको फ्रेश नहीं मिल रही है तो आप ड्राइट भी यूज़ कर सकते हो बहुत एजीली मिल जाती है तो सबसे पहले मैं एक पैन चला रही हूँ मैं पैन चला आके और इसमें मैं डालूंगी बटर ये मैंने पैन चलाया और इसमें मैं थोड़ा सा ये बटर डाला है इसके इलावा मैं ये वर्जिन ओलिवायल भी इसमें डाल जही हूँ थोड़ा सा दो चमच आए अगर्ए अगर्ए इसमें जैसुल कट करके रखी है इनको मैं डालिका करूँगी मुझे इसको लाल नहीं करना है इसिे साटे करना ये बटर मेल्ट हो गया है बटर और और शलिराओ में मैं ये लैसुल डाल रही हूँ हूँ सबसे पहले मैं उसका सॉस रेड़ी कर रही हूँ इसे जस मुझे सॉते करना है हल्का सबस्कूप करना है इसे मुमें ला लें करना है यह लैसून हमारा हो गया है तो इसमें मैंने यह जो टर्माटोस पेस बनाया उसको डाल दिया उसको मिक्स करना है और टेस्ट रिकॉर्डिंग में इसमें नमक प्यूज कर रही हूँ यह नमक आप टेस्ट रिकॉर्डिंग डाल लिए इसके अलावा मैं यह चिली फ्रेक्स डाल रही हूँ इसी से ही हमारा सॉस जो है वो अराबियता बन रहा है नहीं तो यह कॉमो दारों बन जाएगा Kedalip यह fato करते हैं हम एच्छे से पाका लेना है यह जब तक हम अपने पास्टा को बॉयल कर लेते हैज इसके लिए मैंने यह एक पानी का बरतन चाहा दिया पापोने में पानी और पानी हम अच्छे से डालेंगे और इस पानी में हम थोड़ा सा एक चम बच करी पाइड डाल रहे हैं इसके लावा सॉल्ट तो नमट भी हम अच्छे से डालेंगे एक श्पून भरके हमने इसमें डाल दिया है और जब यह पानी हमारा बोल हो जाएगा तक हम इसमें पास्ता डालेंगे पास्ता को हमें अल्डांते ही पकाना है तो बहुत ज़्यदा कुक नहीं करना अल्डांती मेंज जस हम इसे तीट से कट कर सके इतना कुक करना है थोड़ा इसमें क्रुचिनेस होना चाहिए तो उसके लिए मैं पानी को भी बॉil होने देती हूँ पानी हमारा बॉil होगी है तो अब मैं इसमें पास्ता दालेंगे है यह सॉस अर्मूस्ट हमारा रेडी है तो यह जो पेसल लीव्स हमने ली थी इनको भी हमने कट कर लिया और इसको भी मिक्स कर देंगे इससे बहुत ही अच्छा आरोमा आता है बहुत अच्छा प्रेगर और नुम्हार सास आप निकाल करना लता है तो मैं इसको भी थोड़ा साब देक्स करहुए और यह हमारा सॉस रेडी हो गया है इससे मैं निकाल लग निकाल के रख लेती हूँ इस मैं आप निकाल के रख लेती हूँ यह पास्ता हमारा बॉइल हो गया है तो आप नेल से कट करके चेक कर सकते हैं या ऐसे स्कून से पीट में आप जब तपाएंगे तो आपको क्रंचीनिस उसका पता चलेगा तो अभी मैं इसी एक पानी से छान के निकाल लेकती हूँ अब एक मैंने डूबारा से फैंड चाढ आप जाया है और इसमें जैसे मैंने डाला था ठोड़ासा बटर और थोड़ा सा वर्जिन अल्वीव आप और इसको मैंने यह तो रहा से धीत कलिया अपनेउ अभी में इसमें डालगी हुँ वेजेटेबिस जो मैंने कट की थी ब्रोकोली और कैपसिकम उप्सकाइब लूप नहीं करना है जरा पहले डाले ज़्यादा अच्छा है, मैं नहीं साथ में डाला और कैपसिकम जल्दी गलते हैं तो यहीं थोड़ा बाद में गाली है करना है मुझे सच्चिया हमारी अर्मोस्ट हो गई है अगर आपको जिरूरत लगे तो आप खोड़ा इसमें स्टॉट डाल सकते हैं लेकिन पास्ता भी बॉयल करते समय नमक डाला है इना और सॉस में भी हमारे नमक है तो आप ये देखे ही यूज़ करिए कि आपको नमक डाल ये देखे हमारी सब्ग्या को पहीं हमें ने गलाना नहीं है तो अभी ये पास्ता मैंने छान के रखता है तो इस पास्ता को मैं मिल्स्टर रही है ये पास्ता और वेजिटेबल्स को हम अच्छी से लिट्स कर दे रहे हैं सब्चे अच्छे से मिक्स हो गए तो जो मैंने सौस रेडी किया था और अच्छे से मिक्स हो गई है और ये बहुत ही अच्छा कलर आ रहा है मुझे बहुत अच्छा कलर आ रहा हैं मैं भी केमरे में हुतना अच्छा ना दिख रहा है और ताब फाइनली इसमें में ये चीज जो मैंने ग्रेट कर रखा है वह मैं डालूंगी नॉर्मली इसमें जो हम चीज यूज करते हैं वो हार्ट पार्मेसान यूज करते हैं बट वो हर जगे नहीं मिलता है तो नॉर्मल प्रोसेस चीज हम यूज कर सकते हैं तो इसे हम उपर से टालेंगे और ग्यास को हम बंद कर देंगे यह चीज डाल दे और अब यह जो हमने क्रश करकी काली में शरकी थी तो इसको भी मैं डाल दूंगी इसमें स्प्रिंकल कर दूंगी और यह हमारा रेडी है पास्ता अराबिया तक इसको गार्निशिंग के लिए मैं यह फ्रिश बेसिल लीप इसको मैं ऐसे गार्निशिंग के लिए रख रहे हूँ तेखें कितना कलरफुल बहुत ही टेस्टी यम्मी बना है और इक है पिल्कुल रेडी है आप इसे सर्फ करके अब खा सकते हैं